अज़ो एवर्ड़ीबन वेलकम टू गोफ़ एग्रिकल्चर वाज के लेक्चर में पढ़ने वाले हैं प्यूपा के बारे में तो जैसे कि हम जानते हैं एक जो कंप्लीट मेटमोर्फोसिस होता है इंसेक्स में उनकी लाइप सैकल में ऐसे इंसेक्स के लाइप सैकल में चार स स्टेजेजेस होता है एक लारवा प्यूपा और इडिल्ट इससे पहले शर मार कोछ चुका है यानी अरी लेक्छ निस में पढ़ा था कि एक क्या होता है और व्यक्श का नुबर सैा चूभी कितने टैपस है ऊचशित पहला जुसा इस हूंसिए पाइब़ा तो शॉस स्टेज्च है सिर्य इसे लिए इस्टांपा को हम लोग पर्मनेंट स्टेज्च नहीं बोलेंगे ठीक है ये एक ट्रंजिशनल स्टेज्च है इन्सेक के development में ठीक है यानि इन्सेक के life का एक स्टेज्च है जो connect करता है लार्वल स्टेज और एडल्ट स्टेज को ठीक है और दूसरे गट हम में बोलें तो प्यूपा क्या है थर्ड फेज है किसी इंसेक के लाइब साइकल में और वो इंसेक कैसा हो complete metamorphosis सो करता हूं ठीक है प्यूपा जो होता है वो रेस्टिंग और inactive stage है अब हम यहाँ पर रेस्टिंग क्यूं कह रहे हैं रेस्टिंग इसलिए होता है कि जैसे हम एक देखते थे तो वह करता था और फूड को फूट खाता था ज्यादा के अरब करता लेकिन अगरerer में देखें, वहória क्या है पॉइंट पे मूवब्मेंट जीरो हुता है लेकिन कुछ में आगे में Sh DIRECTOR ऑन होता है यहां ठीक को भिषाचिक नहीं पूछा जाता है और दूसरा inactive कहते है पूपा को एक तो resting कहते है क्योंकि वो fixed होता है और दूसरा inactive कहते है inactive इस लिए कि उसमें जो energy है उसका expenditure है वो एट मतलब अप्रॉक्स यह फिर similar to zero होता है मतलब कोई energy expenditure होता ही नहीं है ठीक है और यह जो पूरा प्यूपा जो स्टेज है वो होलो मेटाबोलस इंसेक्स में पाया जाता है तो यहां पर वर्ड ध्यान रखना कहीं पर आएगा या फिर MCQ में पूछा जा सकता है कि होलो मेटाबोलस इंसेक्स किसको बोलते हैं ठीक है इ हम यह हम पूपा गता है वह हम अगर आहे को थे कैसे वह हमलोलो मेटाबोलस इंसेक्स में बनता है यानि जिसमें मेटाम ओज़ान होगा और एक और रहानिह बार्रेशन होगा एक होगार या चर्शा दो हुँог धुए हो बात करें तो यह पुपा जो है वो एक जगा पे फिक्स्ट है तो यह इनकेपबल फीडिंग है यह मतलब खाना वना नहीं खाता उस चाहिं पर और क्विसेंट होता है यह नि जिसके अनिर लार्व आ पने आपको क्या अराता है? मौट करता है ज deepen टीम्स है और अपने आपको ओ को पुपा में अमसर्व घ्न अच्रीप कह वह यह तो आरक बना होता है यह सब सरह किया है दो क्लिन टीच में तरीके हे और दीच लाइन एक्समें दो कवरिया करता है प्रोटेक्ट करता है तो आप यहां पर आप जो image देख रहे हो इसमें दिखा रहा है कि जो पूपा है जो लारवा है वो पूपा में कैसे adult में यानि एक जो सेल बना हुआ था यह pupa का जो सेल था उसको ब्रेक करके यह adult में convert हो जाता है मतला adult जो है अपने आपको बाहर फ्लाई कर जाता है ठीक है अब हमारा जो next topic है वह structure of pupa तो आप जो left hand पे जो image देख रहे हो यही होता है pupa का structure ठीक है इसको हम कहते है जिस जगह से वह attach होता है इसको हम कहते है substratum यानि बेस ठीक है उससे निकला होता है जो attached part है substratum से pupa का उसको हम बोलते है silk pad ठीक है сilk pad से एक structure निकला होता है जिसको हम लोग क्रिमेस्टर कहते हैं इस फिरुप और फोकेस करोंगा और मैंन को बॉढ़ी से अटाय होते है तो आप अगर यहां को देखोगे तो यह एक बटरफ्लाइ पिंपा है जिसमें आ यह जो ऊपर वाला सेगमेंट पहे समें उसके अब होका सब्सक्राइब तो यह जो इखा रहा है प्यूपा कई एक लिविंग क्रियेचर है तो इसली जो से अधर मतरब जो लारवा गया था इसके अंदर इस वाले प्यूपा के अंदर उसका है नीचे था और अपने आपको उसने मौल्ट कहा है यानि जो सेल बनाना स्टार्ट किया वो अपने हेड की तरफ से बनाना स्टार्ट किया था और वो अपने आपको कवर कर चुका इसके अंदर में तो यह जो दिख रहे हैं यह कहा है यह तरफ सेबाद से फिर क्रीमेस्ट यह परंसिन करता है 흰िसके बाद सेल का और सलबी स्पप्छल्ब हेड की तरफ से करता है तो इसको था था पका बाद करते हैं जू कूपा है तो अइसका टैप तो किस बीस पे को अट होता जilt का ह 15 इंसक्शक और आप decision है तुस बेसिस पर जो फ्यूपा है वह तीन टाइबका है पहला उप्टेक्ट दूसरा एक्जरेट और थर्ड जो है कॉर्टेट ठीक है से इंसक्ट एक फिरिषन करता है जब अपना माल्ट प्रोसस्ज करता होला है या नि जब लास्ट करता है जो लार्वा यू प्यूपर होने के लिए तो उस sclerodized होगा लेकिन जो पार्ट exposed जा है इनवार्मेंट से वो completely या फिर highly sclerodized हो जाता है इस type of pupa में example किया है इसका moth pupa ठीक है यहां पर आप इसका image देख सकते हो अब यह जो optic type of pupa है वो भी दो तरह का होता है एक होता है chrysalis दूसरा होता है tumbler chrysalis pupa butterfly का होता है और tumbler जो होता है वो mosquito का होता है यह दोनों टाइप आप जो pupa है वो दोनों अलग अलग होते हैं तो फॉस्ट हम पढ़ेंगे chrysalis के बारे में तो chrysalis क्या है यह naked optic pupa है naked मतलब कहने का मतलब है कि वो transparent दिखता है हमें उनका pupa ठीक है बहुत सारे मतलब butterflies में इनका जो shape होता है वो angular होता है और attractive color से बढ़ा होता है मतलब इनका जो pupa होगा attractive color का होगा जैसे अब आपने पीछे देखा भी था इस वाले image में यहां पर देखो यह कितना है यह colorful है उसी तरीके से जो हमारा chrysalis होता है वो colorful होता है ठीक है यहां पर भी आप image में देख सकते हैं इस वाले image में जो first है दूसरा इसमें point आता है कि इनमें hook पाया जाता है ठीक है टर्मिनल इंड पर और यही hook जो है वो अपने आपको करता सब्स्ट्रेटम से और इस हुख क्या कहते हैं क्रीमस्टर कहते हैं ठीक है और इस हुख है butterfly की case में वो टर्मिनल इंड पर होता है यानि abdoemain यानि abdoemain जो होगा वो अटेश्ट होता है सब्स्ट्राटम से ठीक है और जो head वाला पार्ट जो होता है या निकलता है कि तरफ से और एक्चारिग फानले इसरे होता है कर ईग्रमार के तरफ से गजो की एक होपा कि पेटर्थ को ग्रिडल कहते है आवर इंड कारब से उसको में कि बीस्का सिरी मैंट अब हैख और एहां पर आग्राम है जो मैंने भी पहले भी डिस्कूस किया है अब सेकेंड आता है टंबलर तो टंबलर क्या है प्यूप आउक मॉस्टू इसका जो अगर हम सेप देखेंगे तो एक कॉमा सेप होता है और रूडुमेंटरी अपनेज पाए जाता है पहले तो कॉमा सेप आप इसमें डाइग्राम म आप एमरे बंस्कुमा सेप लेका क banc इसने लेकन भी प्रणिघा ये उनको का जनापनेगे इंस नि होता हैम उनके बाएप इसक्राइज का आ कि कर ऐंदक मॉटना सर्फेस के अंधर विप्रेशन है उनग उसी वाएपरेशान हो रहेकर पाता कूद थीजर करता है है माल लेते हैं को इंसेक्ट अगर उनकी प्यूपाउख खाने आ रहा है तो अपने आपको water surface है क्योंकि यह टंबले रहा है वह है यह अपने आपको water surface के जस्ट बिलो टिक कि वहां पर आपने आपको अटाइच करता है इनका सब शेटम होता है यह वाटर सर्फेस है उसके जस नीचे अपने आपको यह अटाइच करते हैं यह जो टाइप का प्यूपा है बहुत एक्टिव कहा जाता है क्यूंकि जैसे कोई प्रिडेटर आता है इनको खाने के लिए फिर मारने के लिए तो यह अपने आपको इस जगह से तोड़ लेते है और अगले के लवर पीज करते हैं रृहोई जब जब जाता है फिर अपने आपको का रहिए इसी वज़ास न को क्या कर सकाता है ऐसा अटिव टायप ऑफ को यहाट करता है एनपना यहां पर वही है रेजी है भी यहाँ पрी यहाँ क्लियर हो का जो second type of pupa है, exerate type, पहला हमने क्या बढ़ा था? Optic type, जिसमें हमारा, जितना भी appendages था, वो क्या था? Glute था, exerate type में कोई भी appendages जो होता है, body से glued नहीं होता है, मतलब सारे free होते हैं, ठीक है? और यह जो इसका example है, जितने भी oligo type of larva हमने पढ़े थे, oligo type of larva जिसमें मैंने बताया था कि, thorax region और abdomen region, दोनों जगा legs पाया जाएगा, ठीक है? तो इन दो, ऐसे जो भी larva हैं, जो भी oligopod होते हैं, वो सारे exerate type of pupa में convert होते हैं, ठीक है? एसे larva जो होंगे, sorry, एसे जो pupa होंगे, यह soft होते हैं और pale colored के होते हैं, ठीक है, example हो गया pupa of rhinoceros beetle, यह जो second image आप देख रहे हो, यह है rhinoceros beetle का pupa, next जो है, वो है corkid type of pupa, यह हमारा last type of pupa है, इन में कोई appendages होता ही नहीं है, यानि कोई भी appendages है ही नहीं, तो कोई glued होने का, या फिन नहीं होने का कोई मतलब नहीं रहा जाता है, इन में जो pupa होता है, वो barrel shaped होता है, smooth होता है, और इन में appendages नहीं पाया जाता है, जैसे कि आप इस वाले image में देख रहे हो, ठीक है, इसमें होता क्या है, जो larva को जो last skin होता है, वो convert हो जाता है, उनकी outer protective cover में, यह नही प्याहा तक का lecture आपको clear हो गया होगा, और जो हमारा lecture का last topic है, वो है pupal protection, अब pupa अपने आपको protect कैसे करता है, सबसे important बात है कि pupa को protect क्यों करना है अपने आपको, क्योंकि हम जानते है कोई भी stage है insect में, वो अगर अपने आपको move करा पा रहा है, तब तो अपने आपको प्यूपा जो अपने आपको in close कर लेता है, प्रोडेक्टिव कवर में जिसको हम लोग कहते है ककुन, ठीक है जिसे आप सिल्क में तो ककुन जिन्दल जानते होगे, उसी तरीके से different type of insects में, जो जो ककुन है यानि उपर का जो cover, प्रोडेक्टिव कवर है बहुत सारे चीजो अर्थन कहने का मतलब है वो soil से, बतलब जो उनका जो प्रेडिक्टिव कवर बना है वो soil से और जो इंसेक का saliva है, उन दोनों से मिलके बना है, ठीक है इसका example है gram pod borer, ठीक है बोडी हेर से बना होता है और इसका example है बूली बियर, आप ये दुनों यहां पर देख सकते हो, य यह हमारा अर्थन हो गया, ठीक है और यह हो गया हमारा hairy, ठीक है अब हमाते हैं, next, sorry, अब जो हमारा है वो फ्रेसी ककून, फ्रेस मतलब क्या होता है, जो भी excreta है या वे secretion insect का, वो और दूसरा saliva, यह दुनों मिलके बनाता है फ्रेसी ककून, और यह पाय जाता है coconut black headed caterpillars मे नेक्स्ट है fibrous ककून, जिसमें fibrous का यूज़ करके अपना यह protective cover बनाता है red palm weeple, और last puparium जैसे अभी हमने housefly में देखा था, hardened last larval skin, ठीक है, और यह housefly में बनता है, तो I hope यहां तक का लेक्षर कम्प्लीट हो गया है, और सब को समझ में आ गया होगा, और यह रहा इसका, जो last मैंने भी housefly का बताया है, कि housefly में जो last pupal, जो last larval skin होता है, वह इसके productive case में convert हो जाता है, तो thanks for watching this video, till then stay tuned, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है और आपको समझ पाया हो, तो आप हमें हमारे channel को subscribe करो, आप हमारे channel को, हमारे Instagram channel को आप follow भी कर सकते हो, अगर किसी को इस lecture का, अगर PDF चाहिए, और PPT चाहिए, तो नीचे दिएगा है, लिंक पे जाके, या फिर go for agriculture हमारा telegram channel है, वहाँ जाके आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हो, उचले मिलता है next lecture में, thank you.